एक समय की बात है, एक जंगल में एक चालाक लोमड़ी रहती थी जिसका नाम लीला था। लीला जंगल की सबसे चतुर और चालाक जानवर थी। उसने हमेशा अपने दिमाग का इस्तेमाल किया और हर मुश्किल पर जीत हासिल की। एक दिन लीला को एक नए शहर में जाना था। वहां एक नए राजकुमार की शादी थी और उसने सोचा कि वो अपनी चतुराई से उसका फायदा उठा सकेगी। लीला ने अपना रास्ता बनाया और शहर की तरफ बढ़ी। जब लीला शहर पहुंची, उसने देखा कि वहां लोग मस्ती से शादी की तैयारी कर रहे थे। लीला ने एक तरह से रंग बिरंगी कपड़े पहनकर लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश की, लेकिन लोग उसको समझ गए और उसका असली चेहरा सामने आ गया। राजकुमार ने सुना कि एक चालाक लोमड़ी उनके शहर में आई है और उसने लीला को पकड़ लिया। लीला को शहर से निकल दिया गया और उसने किसी से मदद नहीं मांगी। लीला अकेली और शर्मिंदा वापस जंगल की तरफ चली गई। उसने समझा कि उसकी चतुराई और छल से उसको कुछ हासिल नहीं होगा। उसने विचार किया कि सच्चाई और ईमानदारी ही एक व्यक्ति को असली सम्मान और सफलता देती है। इस दिन से लीला ने अपने जीवन में ईमानदारी और सच्चाई को अहमियत दी। उसने अपने चालाक दिमाग का इस्तेमाल करना बंद किया और दूसरों की मदद करने का फैसला किया। कुछ समय बाद एक मुसीबत में फांसी एक चिड़िया को देखा। लीला ने बिना सोचे समझे उस चिड़िया की मदद की और उसे बचा लिया। उस दिन से लोगों ने लीला को एक नए नजरिए से देखा। उन्होंने उसकी ईमानदारी और नेकी को समझा और उसको सम्मान दिया। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि चालाकी और चतुराई सिर्फ स्वार्थ और धोखा देती है, जबकि ईमानदारी और सच्चाई ही असली सफलता का रास्ता है।